हिमाचल के चला कांगरम में सूरजपूर स्थित ट्यूलिप फॉर्मिलेशन प्राइवेट लेमिटेड कंपनी बिना किसी अनुमती के रेमडे सिबिर इंजेक्शन बना रही थी रेमडे सिबिर की काला बजारी मामले का खुलासा इंदोर क्राइम ब्रांच ने किया है इंदोर क्राइम ब्रांच ने इस मामले में एक शक्ष को भी हिरासत में लेकर पुछता शुरू की है पुलिस सूतरों की माने तो आरोपी के पास से नकली रेमडे सिबिर के 16 बोक्स मिले हैं जिसमें से एक बोक्स में 25 के करीब इंजेक्शन थे जानकारी के मताबिक आरोपी शक्ष पेशे से डॉक्टर है तथा मद्य प्रदेश के इंदोर से तालुक रखता है जिसकी और से लोगडाउन के बाद ट्यूलिप फॉर्मुलेशन कंपनी में फिर से प्रोडेक्शन शुरू कर दी गई थी और इसी बीच साल 2020 के दिसंबर मा में यहां रेमडे सिबिर इंजेक्शन पनाने के लिए बकाईदा धरमचाला स्थित असिस्टेंट ड्रग कंट्रोलर और लाइसेंस अथोर्टी आशीश टेयना के पास आकर अनुमती भी मांगी गई थी जिसके लिए बकाईदा आरोपी शक्ष द्वारा कंपनी के मैनेजर पिंटू कुमार को उसके पास भेजा गया था मगर इन्हें इंजेक्शन की प्रोडक्शन करने की परमिशन नहीं मिली जिसके बाद कंपनी अपने प्लोट में कानुनी तोर पर पेंटा जॉल टेबलेट्स का ही उतपादन कर रही थी जानकारी के मताबिक टूलिप फॉर्मिलेशन प्राइबेट लिमिटेड कंपनी पिछले साल लोकडाउन लगने के बाद बन थी अगस्त 2020 को इंदोर के रहने बाले आरोपी नहीं कंपनी में फिर से उतपादन शुरू करवाया था और स्टाफ को हर महीने सैलरी भी नहीं दे रहे थे कंपनी में बरतमान में साथ करमचारी काम कर रहे हैं इसमें से दो सेक्योर्टी गार्ड भी शामिल हैं इस पूरे मसले को लेकर असिस्टेंट ड्रग कंट्रोलर धर्मशाला आशीश रहना से इस बावत बातचीत करनी चाही तो उनके धर्मशाला स्थित कारेले में ताला लटका हुआ था जबकि उनका मुबाइल फोन लगातार स्विच ओफ आ रहा था तो बहीं सूत्रों से मिली जानकारी के मताबिक इस खटना के बाद असिस्टेंट ड्रग कंट्रोलर धर्मशाला आशीश रहना अपनी सहयोगी इंस्पेक्टर प्याचंद के साथ मौके पर पहुँचे हुए थे और बहां उन्होंने गहनता से चान बिन करने पर पाया कि सुरजपुर्सित ट्यूले फॉर्मूलेशन प्राइबेट लिमिटेड कंपनी को रेमडे शिबिर्क इंजेक्शन बनाने की अनुमती तो नहीं है किन्तो इन्हें पनाते बक्त किशि बिशेशग्य का होना जरूरी है आतर ये इंजेक्शन बिना बिशेशग्य की उपस्तिति में ही बना दिये कि उन्होंने नुर्पुर्ग के ड्रग इंस्पेक्टर प्यारचंद को मामले की जांच करने के आदेश दी थे अतय अप मामले की जांच पूर्ण करके फैक्टरी में उत्वादन बनाने पर प्रतिवन लगा दिया है साथ ही किसी भी करमचारी को अंदर आने की अनुमती नहीं है इस मौके पर थाना प्रभारी डमटाल हरीश कुलेरिया भी अपनी टीम सहीत जांच के बक्त मुझूद रहे वहीं जिलादीश राकेश प्रजपती की माने तो उनके जिला के इंदोरा उपमंडल में इस तरह का बाके सामने आया है ये उनके जहन में है और संबंदित अधिकारियों और पुलिस बिभाग को इस बाबत अलर्ट कर दिया है साथ ही तुरंद जानकारी जुटाने की भी बात कही है उन्होंने कहा कि जैसे ही उनके पास पूरे मामले की जानकारी मिलेगी तो उसे जुरूर सालवजनिक करेंगे ये जो मामला है मद्यपरदेश में कहीं उजागर हुआ है इन दोर से और उसके बाद कुछ कनेक्शन इसका कांगड़ा जिले से जोड़ा जा रहा है इसमें कल पुलिस को निर्देश दिया गया है कि इसकी जानच परताल करें और ड्रग कंट्रोलर के माद्यम से भी जानकारी जो ही कठा की जा रही है आने वाले समय में कोई सच्चाई होगी तो जो भी कारवाई बंती हो जो भी सुचना आपके साथ शेयर परने की जोड़त होगी वो शेयर की जाएगी